हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू सुश्माज क्राफ्ट एंड क्रेशन चैनल फ्रेंट्स आज हम जूट का टेबल ड्रनर बनाना सीखेंगे मैंने आपको वीडियो नमबर 127 127 में तारकशी के बहुत सारे स्टाइल्स सिखाए थी उन में से कुछ स्टाइल्स हम यहाँ पे यूज करेंगे और साथ में हम लेजी डेजी स्टिच और कुछ स्ट्रेट स्टिच के साथ थोड़ी सी इंब्राइजी भी करेंगे तो यह table runner आप जैसा देख रहे हैं यह मैंने cotton jute का बनाया है cotton jute market में हर कलर में मिल जाती है जैसा कि आप देख रहे हैं यह countable cloth है इसमें से जो हमारी lines है हम इनको count भी कर सकते हैं और इनको thread भी निकाल सकते हैं तो हमें ऐसा कपड़ा select करना है मैंने cotton jute ली है आप khadi casement या cotton encasement कुछ कोई भी कपड़ा जो market में available हो यूज कर सकते हैं सबसे पहले हम जितना बड़ा हमें table runner चाहिए उतना बड़ा पीस हम cloth में से निकाले हम इस पे तारों को निकालते हैं तार कशी जो है वो तारों को कसने का art है हम पहले यह वाला portion बनाएंगे तो इसको बनाने के ल निकालने हैं यह कुछ तो imagination work करेगी और कुछ आप अप इस style से जैसे कि मैंने निकालने हैं आप देखके भी निकाल सकते हैं तो इसकी embroidery के लिए मैंने anchor के threads यूज करें हैं 6 की 6 strand से मैं work करूंगी embroidery के लिए हम blunt edge वाली tapestry needle यूज कर रहे हैं सबसे पहले हम जितना बड़ा हम table runner चाहिए उतना बड़ा piece एक निकाल लेंगे पूरे अपने cloth में से निकालने के बाद हम उसके edges से जैसे हमने यह almost decide कर लिया कि इतना चौड़ा हमें हाशिया चाहिए तो हम फिर यह यह जो है तारे निकालते हैं यह वाला block बनाने के लिए हमने सबसे पहले तारे निकालनी है यह देखें ऐसे बहुत आसानी से दागे निकल जाते हैं यह मैंने दो निकाल दिये हैं जितनी चाड़ी बिर्थ हमें चहिए मोटिफ की या इम्प्राइजी की उतने threads हम इसमें से निकाल लेंगे तो यह देखें मैंने 5 strands निकाली हैं 5 इधर से निकाली हैं 5 इधर से नि देखें मैंने साइड में भी हमिंग करी है सिंपल हमिंग की है इसके लिए भी मैंने एक और यहां पर थ्रेड जो है वो निकाला है ताकि मैं यहां पर तारकशी एंड पर भी कर सकूं हम side border बनाने के लिए सबसे पहले ये portion जो है यहां से thread निकालेंगे तो इसके लिए हम हर 8 strands के बाद एक thread निकालते हैं यहां मैंने 2 के बाद भी निकाला है क्योंकि यहां पर मेरे को एक bordering हाशिया देना है तो अब यह सारे threads जो मैंने निकाले हैं यह देखें यह corner में squares बना रही हैं यह बहुत beautiful effect देता है इन squares के बीच में हम lazy lazy stitch करेंगे तो हम इन threads को भी ऐसे ही खिंच लेंगे यह last thread है इसको भी हम ऐसे ही खिंच लेंगे हम सबसे पहले 3 side पे work करते हैं 4 side पे हम last पे work करते हैं ताकि हमें पता चल जाए तारों को count करना बहुत जरूरी होता है इसमें तो यह मैं 4-4 यह देखें मैंने यहां से शुरू की है तारकशी इसमें मैं 4 strands उठाती हूँ 1, 2, 3 and 4 4 strands उठाने के बाद इनको दुबारा से उठाके और इसके बिल्कुल सामने 1st and 2nd 2nd stitch पे यूँ नीडल को निकाल लेते हैं और इनको जोर से कसके टाई कर लेते हैं फिर से हम next 4 उठाते हैं और इनको भी यूँ दुबारा से इसमें से पास करके इसके बिल्कुल उपर 2nd stitch पे हम नीडल को निकालते हैं और इसको यूँ टाई कर लेते हैं यूँ zigzag कैसे बनाना है मैं इसको next step में बताऊंगी और इसी तरीके से हमने outside पे भी यह जो हमारी तार खिंची थी हमने वहां पे भी हम simple hemming कर लेते हैं हर 4 stitches के बाद यूँ उठा लेते हैं हम stitch और उसको हम कर लेते हैं तो सबसे पहले हम चारो तरफ simple hemming कर लेंगे motif कैसे बनाना है threads कहां से खीचने है यह आपकी imagination पे depend करता है पर आपने जितने भी threads निकालने हैं उनको count करके निकालना है बिना count किये आप नहीं निकाल सकते जैसे मैंने यह 8 stands के बाद एक stand निकाल ली है उसे यह 8 by 8 का एक square बन जाता है तो यह जो flower है यह 8 by 8 square में ही हम बनाएंगे देखी जब हम यहां इस edge पर पहुंच जाते हैं यहां से hemming करते हुए तो हम इसको यहां से needle को थ्रेड को यहां से निकाल लेते हैं यहां से निकालने के पाद हम इस side cber करना शुरू कर देते हैं यह देखे मैंने इसको यहां पर निडल को ले आई और अब हम यह जो हैं इसके भी 4-4 स्टिचीज जो हैं वो उठाएंगे और यूँ इनको टकिंग करते जाएंगे बाद में हम एक्स्ट्रा थ्रेट्स को ट्रिम कर लेंगे क्योंकि यहां से हमने काट दिया है अब हम इसको पकड़के ही यूँ कर लेंगे तो यह देखें हमारा कॉर्णर है यहां पर हमारे टू स्ट्रेंट्स बच रहें तो हम दो स्ट्रेंट्स को अपस में यहीं हमिंग करते हुए टाइ कर लेंगे पहले एक बार ही गुजारेंगे फिर सेकेंड टाइम और फिर इसको ऊपर सेम स्टिच के साथ टकिंग कर देंगे ऐसे और फिर इस साइट इस साइट भी हम यहीं हमिंग करेंगे फोर फोर स्टिचीज लेंगे ऐसे एक बर ही पास करेंगे सेकेंड टाइम पास करेंगे और इसको यूं कस लेंगे कसने के बाद इसके बिल्कुल ओपोजिट दो स्टिचीज उपर निडल को निकाल लेंगे तो जैसे आप देख रहे हैं जिस तरीके से हमने इस सैड हम किया है इसी तरीके से हम यहाँ पे भी हम कर लेंगे तो देखें हमने इसके चारो तरफ हम स्टिच कर लिया है यह देखें चारो तरफ हमने फोर फोर स्टिचीज उठा के हम स्टिच कर लिया है अब हम यह जो extra thread है इसको निकाल लेंगे यह अपने आप एक बहुत अच्छी सी fringe बन जाएगी यह इस तरफ थोड़ी चौड़ी है आम इसको भी थोड़ा सा trim कर लेंगे अब मैं आपको यह zigzag hemming सिखाऊंगी कि यह कैसे की गई है सबसे पहले जो अपने needle में thread डालते हैं उसको एक तरफ गांट लगा लेते हैं अब इसको start करने के लिए हम कैसे work करते हैं यह आपको समझाऊंगी मैं सब यहाँ पर four stitches उठाए थे यहाँ पर हम सिरफ two stitches तो यह automatically यहाँ पर lock हो गया हमारा thread और यह जो गांट है इसको हम पिछली तरफ ले जाएंगे और उपर two stitches के बाद हम इसको tucking करतेंगे ऐसे तो यह गांट पीछे ले जाएंगे दो stitches हम यहाँ पर tuck कर लिए दो यह दो next वाले जो हमारे यह four stitches है इसके भी two stitches उठाएंगे two पिछले वाले ले लेंगे और यह four stitches को हम फिर से hem करेंगे एक बार pass किया second time pass किया और इसके बिल्कुल opposite उपर हमने needle को निकाला और ऐसे इसको जोर से खिंच के टक कर दिया तो यह देखें कैसे zigzag stitch बन रहा है दो stitches पिछले वाले लेते हैं दो next वाले लेते हैं और इन चारो stitches को हम needle pass करते हैं एक बार और second time जब हम pass करते हैं तो इसके बिल्कुल opposite उपर यहाँ पर हम अपनी needle को निकालते हैं और इसको कसके खेंच लेते हैं इसी तरीके से है यह भी hem stitch लेकिन stitches को उठाने का एक डंग है जिससे यह zigzag automatically बन जाता है यह देखें ऐसे बस इसी तरीके से हम यह पूरी line work करेंगे और बहुत सुन्दर सी तारकशी zigzag stitch में बनके complete हो जाएगी जब हमारा thread खतम हो जाता है हम इसको पीछे ले जाकर इसको यहाँ पर गांट लगा लेते हैं ऐसे गांट लगाने के बाद हम इस thread को बीच-बीच में से पास करते हुए थोड़ा आगे तक ले जाके छोब देते हैं यहाँ से trim कर लेते हैं अब हम जब हमने इसके corner को rotate करना और इस तरफ hemming करने है ऐसे ही तो उसको भी हम यूँ जहाँ पर हमारा thread निकला है यहाँ पर हम two stitches जो हमारे सामने दिख रहे हैं इसको यहाँ पर tucking कर देंगे और फिर हम four stitches लेंगे और इनको भी ऐसे ही tucking कर देंगे परले simple hemming करेंगे इस तरफ यहाँ तक फिर यह जो thread है इसको यहाँ से pass करते हूँ यहाँ पर इसको zigzag hemming कर लेंगे और इसी तरीके से यह row भी हम ऐसे ही zigzag hemming से complete कर लेंगे यह देखें इस thread को जब हमने नीचे लाना है यहाँ पर तो हम यहाँ से pass करेंगे इसको यह जो हमारा stitch है इसमें से needle को pass करते हुए और यहाँ center में से इसको निकाल लेंगे और अब हम two stitches को सबसे पहले tucking करेंगे यह देखें हमने two stitches की tucking करी और यह two stitches next two stitches मिलेंगे और यहाँ पर tucking करते जाएंगे यह मैंने आपको thread को एक line से दूसरी line में कैसे move करना है वो सिखाया है यहाँ से thread को इधर को लिया यहाँ पर और यहाँ से मैंने इस तरफ work करना शुरू करते है तो यह देखें हमारी चारों तरफ simple hemming और zigzag hemming complete हो बीच में embroidery करना सिखाना है जब आपकी तारकशी work चारों तरफ से complete हो जाएगी तो आप इसमें इसको decorate करने के लिए कोई भी stitch जो है वो लगा कर filling करेंगे मैंने इसमें यह straight stitch के साथ simple motif बनाया है इसको filler देने के लिए तो आपने कहीं से भी इसको start कर लेना जैसे सबसे पहल इसके opposite direction में लिए इसी तरीके से work करते हुए यह पूरी line मैंने work की फिर उसके बाद gap create किया कि मुझे कितना gap चाहिए gap के बाद मैंने फिर से दूसरे color के साथ ऐसे ही same embroidery करी और इस तरफ भी ऐसे ही करी इस तरीके से मैं यह gap को maintain करते हुए यह zigzag जो है वो motif बनाती रही तो मैं आपको सिखाती हूँ कि यह मैं किस तरीके से बनाती थी तो मैंने इस में देखा कि मैंने जो gap है वो एक यह जो इस तरीके से हमारी feeling है उस feeling को हमने देखना है एक दो तीन चार और यह पांच यह fifth feeling है हमारी इसके बिल्कुल सामने से हमने work करना शुरू करना यहां से यह देखें यहां से और यहां से भी हमने ऐसे ही लेना है कि यह बिल्कुल इस line के बिल्कुल सामने आए तो यहां पे हम अपनी needle को निकालेंगे यह मैंने अपनी तरफ से create किया हुआ gap है आप किसी भी तरीके से gap बड़ा छोटा कर सकते हैं निकालने के बाद हम इसी तरीके से work करेंगे तो इसको work करने के लिए एक दो तीन और चार चार stitches पे हम नीचे जाते हैं फिर इसके बिल्कुल सामने यहां से needle निकालती है लेकिन इसको निकालने से पहले हम इसको 4 stitches पहले यहां ऐसे नीचे जाएंगे पहले हम अपनी जो नीपीछे गांट लगाई हुई है इसको ensure करेंगे तो इसको ensure करने के लिए यह गांट के thread के जो हमारी strands है six strands है इसके three strand में से हम अपनी needle को pass कर लेंगे तो यह हमारी कांट जो है वो नीचे ensure होगी यह आगे पीछे नहीं जाएगी अब हम बिल्कुल इसके सामने यह देखें यहां पर अपनी needle को निकालेंगे हम यह four stitches down जा रहें एक दो तीन और चार चार stitches down जाके फिर हम ऐसे straight stitch ले ले लेते हैं एक बर ही अब जब बनाओगे आपको समझ आ जाएगा यह बहुत इजी है आपने four stitches straight stitches लेने हैं यह three होगे और यह fourth stitch है हमारा ठीक उसके बाद हमने इस तरह four stitches लेने हैं यह देखें down one two three and four four stitches हमने नीचे की तरफ लिये अब इनको भी इसी तरह के से work करेंगे same space पर हम इसको नीडल को डालेंगे और इसके विकुल सामने इसको निकालेंगे ऐसे हम इस direction में भी four stitches लेंगे two three and four जब हम fourth stitch लेंगे तो हम same उसी point पर दुबारा से नीडल को निकाल लेंगे अब हम इस direction में one two three and four यह देखें फोर्थ stitch लिटा four stitches हम दबाएंगे और बिल्कुल इसके opposite यहां पर नीडल को निकाल लेंगे और इस direction में फिर से हम four stitches लेंगे और फिर नीची ऐसे ही four four stitches हम उठाएंगे और four ही दबाएंगे यह देखें तो इसी तरीके से हम zigzag work करते हुए यहां end तक इसको work करेंगे और फिर से gap देखेंगे अगर हमारे पास gap five stitches का gap बनता है तो यहां पे भी एक हम और light green color का motif बना लेंगे तो देखें हमने पूरे mat को ऐसे ही diagonal line से फिल कर लिया है अब हम इसको और beautify भी कर सकते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने इसके edge पे छोट-छोटे से flowers बनाए हैं तो आप इन flowers को lazy-dazy stitch के साथ फिल कर सकते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं यह वाला portion जो है यहां पे हम flower बनाएंगे तो सबसे पहले हम जो center हमारा जगा है वहां पे हम इसको निकालेंगे 4 stitches इसके उपर आएंगे 4 एक side पे 4 इदर तो यहां पे हम यह अपनी needle निकालेंगे निकालने के बाद हम इसको चुंकि 4 stitches इदर है 4 इदर है 4 इदर है 4 इदर है 4 इदर है यह देखें हमने थ्री स्टिचिज उठाए और इसको फॉर्थ स्टिच में मतलब जो थर्ड स्टिच है वहां पर हमने इसको टकिंग ने करनी इसके बाहा टकिंग करनी है उसका रीजन यह है कि अगर हम वहीं पर टकिंग करेंगे तो हमारी पैटल नीचे को चली जाएगी तो हम इसको ऐसे ऊपर को टकिंग करेंगे फिर से हम सेम पॉइंट पर निडल निकालेंगे और हम पहले पीछ वाला फ्लार फॉर पैटल्स बना लेंगे इसमें भी हम थर्ड स्टिच तक ही उठाएंगे और फॉर्थ में टकिंग करतेंगे ऐसे और फिर इधर सेम इसी तरीके से बढ़ करते हुए यहां पे भी हम थ्री स्टिचिज उठाएंगे और फॉर्थ पे टकिंग करेंगे और फॉर्थ पे हम टकिंग करतेंगे और अब इनके साइड्स में चारो तरफ भी ऐसे ही फूल बनाएंगे यहां पे भी हम बिल्कुल ए यहां पे फिल पेटल बनाएंगे और यहां टकिंग करेंगे लास्ट में इसी तरीके से इस साइड पे भी करेंगे हम यूँ और यहां पे इसको टक करेंगे तो यह हमारा फ्लार बन के रेडी होगा अब हम जब इसको पीछे attach करेंगे तो इस तरफ attach करेंगे ताकि ये thread जो है बाहर की तरफ ना आए हम इसके opposite जो हमारा stitch है वहाँ पे इसको हम दो stitches लेके knot लगा देंगे ऐसे तो ये हमारा बिल्कुल बनके complete हो गया तो ये देखें ये हमारा flower बनके complete हो गया हमने इसी तरीके से ये जो हमारे flowers है end वाले ये blue कलर के बनाया है बीच में center में हमने light green कलर का बनाया है अब ये flowers हमने कैसे scattered करने है ये आप देख सकते हैं हम इसके end edges में जब दो flowers बना लेंगे बीच वाली land में एक इधर एक इधर इनको आपस में यूँ जोड लेंगे हमारा center रागया यहां पर हमने flower बना लिया इसी तरीके से हमने इन दोनों को जब आपस में मिलाया और यहां पर हमने एक निशान लगाया तो हमें ये वले flower का space बता चल लिए कि इसको कहां बनाना है आप चाहें तो ये stands count भी कर सकते हैं जितनी stands आपने यहां छोड़नी है उतनी ही stands आपने इदर छोड़नी है अब इन दोनों के बीच में भी हमने यूँ ही फोल्ड करकरके निशान लगाये और उनमें ऐसे ही lazy daisy story से flower बना लिए तो I hope कि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लग रहा होगा क्योंकि मैंने ये वीडियो जो है आपको सिरफ ये बताने के लिए बनाया है कि तारकशी से हम बहुत beautiful runner बना सकते हैं तो इसके लिए main जो आपको करना है वो सिरफ यही कि आपने jute cotton लेना है आप देख सकते हैं ये cotton का कपड़ा है और countable इसकी strands होती हैं इनको count करके सबसे पहले हमने जितना बड़ा piece बनाना उसको square को निकाल लेना है और उसके चारों तरफ हमने hemming stitch कर लेना है और उसके बा हमने ये वाली zigzag hemming कर लेनी है हम पहले three sides पे zigzag hemming करेंगे four side हम end में करेंगे उससे हम count करने का जुरूरत नहीं होती automatically प्रदा चल जाता कि यहां पे हमारा motive finish हो रहा है तो इस तरीके से हम इनको count करकर के strands निकालते हैं और फिर उसके बाद हम सबसे पहले तारकशी करते है और उसके बाद हम उसके बीच में जो भी motive scribble करना है वो हम सोच लेते हैं और वैसे ही work करते हैं तो ये बहुत beautiful runners बनते हैं dining table, central table कहीं पे भी आप इनको बिचा सकते हैं अगर आपको मेरा ये motive अच्छा लगे और ये मेरा idea अच्छा लगे तो प्लीज इसको अपने family और friends के बना बुली, thank you so much, bye bye